अग्याइब वेल्कम बाइक चानल येसर्स करिजनाटिक के मस्ट्री आपका हमारी चैनल पर स्वागत है होपुले आप सबी बैतरीन होंगे और हमारी पास्ट की वीडियो देख रहे होंगे तो हम जो आज कंटिन्यू करेंगे वह का 12 की बाला जी जहां हमने रेस्परेशन के पूरे पार्ट कवर कर लिए थे लास्ट पार्ट जो बागी था वो डिजीज वाला है तो डिजीज वाल में काई टाइप के डिजीज है हर एक टाइप में अलग-अलग भी करते आती हैं कि आफ चाहेंगे तो आम उसे लेक्श्व में डिसकस करने आदा वा वो साओना का थाइइं वेंटिलिटर का या व्टिलेशन का सु अम कंटिन्यू करते हैं फिषग के साद की साथ इसे कई लिजीज होता क्या किया है और उसके क्या क्या उसे जैन और कहा कहा का पर आप पर जैसा कि नाम यह देखके आप लोग समझ चुक्य हों कि आर्टीफिशियल है मतलब इसे हम यूमन्स देते हैं या हम प्रोवाइट करते हैं इसलिए इसे बोलते हैं आर्टीफिशियल रेस्पिरेशन और रेस्पिरेशन इसे आपको आर्टीफिशियल वेंटिलेशन और आर्टीफिशियल रेस्पिरेशन के नाम से भी आप इसे जान सकते हैं इसमें जन्रली यह कब अपला होता है कैसे अपला होता है जब आपकी नॉर्मल ब्रीधिंग बंद हो जाए और फॉल्टी हो जाते हैं अब मतलब क्या आप जो नॉर्मल सास ले रहे हो रुक रुक के आना शूरू हो रही है जैसे कि आप जिसे एक एक स्पिरेशन यह मतलब एक मोशन में होता रहता है जैसे कि आपको जानते हैं कि यह नॉर्मल ब्रीधिंग साइकल है हमारी लेकिन इंस्पिरेशन और भी कोई गैप हो जाना तो यह तो फिर किसी वाएसे बंद हो जाए तो वह रिजन्स कव होते हैं जैनरली वह रिजन्स भी आपको जानना चा सब्सक्राइब क्या जान दोगी कि ब्रेइन की कॉंशियस्ट्नेस भड़ जाती है आपके ब्रेइन की कॉंशियस्ट्नेस यह खताम हो जाती है तो यहाँ पर हम इसका यूज लेते हैं आर्टिपीशल वेंटिलेशन का और आपको शॉक लग जाए या फिर आप चोक हो इसे बहुत सारे रीजन या तो आक्सिडेंट हो जाता है किसी की का यहाँ पर बहुत सारे है रीजन जिसके वैसे आपकी जो बोलते हैं ब्रीधिंग हैंपन हो जाती है तब आपको आर्टिफिशल वेंटिलेशन क्यों आपको मालूम है कि आपके ब्रेइन का कॉडिनेशन इसको मैनेज करता है आपके इंस्पिरेशन एक्सिरेशन सेंटर भी हमारे कॉन सा मेडिला में लोकेटेड है और जब यह लिंक तूट जाती है यह ब्रेइन से बॉड़ी की जो लिंक है वो अगर तूट जाए तो आपको ब्रेइविंग करने में दिक्कत होती है तो ऐसे मे क्या करते हैं अपर अपर आपके रेस्पिरेटरी बॉड़ी का कॉडिनेशन और उपन एयर पैसे से कराते है जैसे कि संजी आपकी बॉड़ी है यहां से आपकी पूरी वेविंग की जाएं या पर लंग तो यह कनेक्शन छूड़ जाता है आपका यह रेड में दिखाऊंगा यह आपके लंग्स है यह connection तूर जाता है और इस connection को वापस लाने के लिए आपको ventilators या artificial ventilation की जरुवत पड़ते हैं क्या होता है यह अगर establish हो जाए यह system पुरा अपने में वापस से रिष्ट आपके ब्रेंग कोडिनेट कर ले इस system के साथ तो जो आउटसाइड का open air है वो पैसेज बनाएगा किसके लिए लंग्स के लिए तो हम पर इसकी जरुवत तिद नहीं होगी अच्छा यह time कभी-कभी ज्यादा भी ले सकता है depending upon कि इंजरी किसी बड़ी हुई है तो इसी को हम लोग देखें कि I.C.U. इंटेंसीटी और युनिट में उन्हें रखा जाता है यही स्टैबिश करने के लिए अगर ब्रेंग खुद से समझ जाए तो ठीक है नहीं तो उससे प्वोर्स करते हैं artificial ventilation के दो अच्छा अब दो टाइप के artificial ventilation एक होता है माउथ तो माउथ और दूसरा होता है ventilator दोनों की अपनी importance है इसी का भी ऐसा level नहीं कि कोई ऊपर है कोई नीचे पहरे माउथ टो माउथ यहां तो माउथ पड़त है जन्रेली अगर एक्शेडेन साइट पर अंपार हमारे इंडिया में यह जन्रेली एजुकेट नहीं किया रहेता है लेकिन जनरली वहाँ पे जो हेल्फ सर्विसें वो थोड़ी उपर है हमारी अभी रोटी के पड़ा मकान की इस्यू लाइक पुट शेल्टर प्लोस की इस्यू ताम पहले उससे डील करें वहाँ पे थोड़ा उपर उठें तो उन्हें यह सब भी बता है तो अब करें तो यह चाहिए अन्यवन की वह लाइंग प्लोस एंग गश्पी अन्हें जान्य फ़िए जैसे ही आप आप लोग देखे रहे हैं ऑ्क्सीजन पी लाइंड रगे होते हैं और वह उसके साथ अप्रैटेस होते हैं यह हॉस्पिटल में होता है इसका काम भी मैंने दोनों काम बता दिया कि ब्रेन का हमारे किस से कोडिनेट का अपर पार्ट सब लग से दूसर इसमें क्या करते हैं इसमें क्या करते हैं लो करने को हैं कि भाई कबता कि यह वेंटेलेटर पर रहागे शीख जाओ कैसे नॉर्मल हवा में सास लेना है उनको यह सिस्टम वापर से ब्रेन को वह सिस्टम वापर से खड़ा करने में हेल्प करते हैं तो आप पूरा इंपोर्टेंस समझे करें कि कहां पर किसका रोल है जब लेकिन बहुत ज्यादा आमाउंट की है बहुत से इंजरी है तो उसे वेंटेलेटर का कॉस्ट बहुत ज्यादा है आप लोग करी रहेंगे जो प्रकार की डिजिस वाइड में पहली है वह वायरस के वैसे क्या होता है हमारे लंग सिस्टम ही इंफ्लूएंस हो रहे हैं तो कि यह जो चाप्टर से आप लोग्डाउं का नहीं पता रहें कि इतना एक्स्टेंड होने वाला है लेकिन यह जरूर पता था कि यह जनरल हमारे जो डिजीज के बारे में नॉलेज के लिए बहुत इंपॉर्टन चैप करें कि कोई ना कोई लाइफ में जरूर आइदर रेस या किसी प्रैमिरी सर्कल या फ्रेंट सर्कल में किसी को हो सकता है तो आप उस टाइम पर ओपीनियन देने लायक रहोगी है तो बहुत बार आपकी छोटी सी वैल्यूइबल कॉंट्रिबूशन उसकी लाइफ बना सकती है यह सब ध्यान रखते रहें कि कहां पर क्या करना है और धूर सर्कल उनके ब्रेंट का जो ब्रेंट का डिसकरिशन हो जाए यह नॉर्मल टीचिंग जो आपके चाप्टर में आगे बढ़ता हूं अब इसके बाद यह हमारा पूरा का पूरा रेस्परेशन कतम हो चुका है दोस्तों आपके नियली छे नियली पांच और यह सब्दोकी इनमें से आने वाले हैं नेक्स्ट जो आपका रहेगा डाट इस बेरी इंपटेट पार्ट इस रास्पोरेशन और में सब्सक्राइब करेगा हमारे हाट से टीक है तो हम देखते हैं कि उसका स्टार पहले आए को डैरेक्टली हमारे बॉडी के बारे में डिरेक् नहीं देख रहे हैं और उसे जब तक आप एंट तक नहीं कोई परकोस आप लोग कोई फुल फिल नहीं कर रहे हैं तो आप लोग उसे पूरा एंड तक देखिए अब देखिए और स्कॉडिशन लिए इसमें क्या होता है हमारी बॉडि हमेशा हमेशा होती है nutrients के इसके nutrients के तो उसे nutrients हमेशा चाहिए रहते हैं जैसे कि तो ये समझे हमारी यह बाहर कोई निूट्रेन का पूरी मेंं एंटर करेगा। और तक जा कए गा। जो आईका ज़ुड़ी उसके पोड़ उसके पूर्णिक पूरे यूज watch को मेंट्रीयल बारियुन Q. इस पूरे को आ पो पूरा सब्सक्राइब एंद ही पूरा श्तुरह करें। अभी यह जो न्यूट्रेंस हमें बाहर से लिए वही नहीं एक्डॉप करते हैं इसे क्या करता है बहुत सारे और यहां पर चीजों का भी ट्रांस्पोर्टेशन होता है और भी कोई न्यूट्रेंस होंगे से एर हो गई यहां पर पिर हमने फूड खाया था वो होगा वो समझ सकते हैं इसमें हम लोग एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक लेकी जाते हैं यह बाडी सर्फेस और बाडी सर्फेस के आउट्साइड मटिरियर्स तीन परपर समझ लिया आप लोगे कि पहला एब्सॉप्शन ऑफ न्यूट्रियन्स दूसरा सेल ट्रांस्पोर्ट आउफ न्यूट्रियन्स और रिमूवल ओफ वेस्ट मटिरियल यह तीन का अब इसके बाद आप लोग को जो पढ़ना होगा कि ट्रांस्पोर्टेशन जनरली यह होता कैसे है इसमें आप लोग को एक वर्ड लिखा है ट्रांस्पोर्टेशन अकॉर्स्टू दिफ्यूजन एंड एक्टिव ट्रांस्पोर्टेशन यह वर्ड बहुत इंपोर्टेंट है अच्छा डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है कोई भी हायर कॉंसेंट्रेशन से जो मॉलिक्यूल से हैं वो लोवर कॉंसेंट्रेशन वाली की तरफ मूव होते हैं और यह जनरली पैसिव होता है पैसिव होता है अच्छा अब पैसिव एक्टिव का मतलब क्या हो गया पैसिव मतलब नो नीड ऑफ एनर्जी बिना एनर्जी की होता है नो नीड ऑफ एनर्जी एक्टिव मतलब बायोलोजी में आपको हमेशा याद एकना आप प्लान सिस्टम पढ़ोगे जहां पे ट्रांस्पिरेशन वाटर का मॉवमेंट होगा एक्टिव वड़ा आपको आपको सुनोगे आपको दो क्योंकोशा आपको समय तो आपको दोनो वड़्स के मेंने क्ल안 मिन में बता दिया कि diffusion का मतलब क्या होता है और हमारे active transportation का मतलब क्या होता है अब इसके आगे हम आगे पढ़ते हैं generally हमारे NCRT में जो classification दिया गया है वो ज़्यादा आपको याद करने के लिए प्लस purposeful बनाने के लिए अच्छे हैं लेकिन मारस्त्रा की जो हमारी introduction part है circulation का वो direct है कुछ भी यह को मिला कि आपको प्रेजेंट किया गया तो मैं जितना केटेगराइज हो सकता उतना केटेगराइज करके आपको बताने की कोशिश करूँदा अब आपको इससे एक term आता है कि transportation अगर हम आने समझें outside से ले लिया है उसके बाद आता है cyclosis side plastic इसी को बोलते है हम प्रोटोप्लास्मिक streaming not youtube streaming प्रोटोप्लास्मिक streaming और cytoplasmic streaming मतलब क्या होता है इसमें आपका समझें यह cell है cell के अंदर होता है nucleus nucleus अब nucleus के surrounding में होता है आप लोग याद बहुत अच्छे स्वाश हमारा प्रोटोप्लास्म in lower animals और cytoplasm in high animals अब क्या करता है यह जो हमारा cytoplasm है वो खुद को move करना शुरू करता है खुद को move करना शुरू करता है around the cell उसके अंदर और इस movement के तरूप समझें यहां पर आइबूजों पार्टीकल है mitochondria है माइटोकॉंड्रिया होगा गॉलगी कॉंप्लेक्स होंगी एंडोप्लास्मिक रेटिकूलम होगा उनको वो क्या करता है एनर्जी प्रोवाइड करता है यह transportation देता है nutrients का इसके तो खुद को मूव करके और वो मुवमेंट और साइक्टोप्लास्म को बोलता है जहां पर साइटोफ्लाजम ने खुदको मुव करके एकी सेल कहते है निूट्रेंस ट्रास्वर की उसी बोला जाता है इंट्रासलूलर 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 ट्रास्पोर्टेशन इसी आप लोग लिए बहुत ज़्याद है समझ के अब यह दिखाता किसमी किसमी यह होता कि इसमे जंदली सिंगल से वाले हमारे पैरामीशियंग कि कि अधिक अमीबा कि यह लोवर एनिमल्स हो जैसे मनों लोवर एनिमल्स है थर्ड हमारा रूट का रूट एर और डावलो बीजिंग और युमान यहां तो उंकी पूरी बाड़ी ही है हमारे में सिर्ट एक्सेल का नाम लिखें विकाज यह मल्ति सेल्लर देया इनिसेल्लर तो देख लेए एक्जाम्पल्स कहां काप्र होता है इंट्रा सेल्लर एकी सेल्ल के अंगर एक नाम नाव नहीं इ एक्स्ट्रा सेल्डर में क्या होता है समझी यह एक टीशू है और यह एक टीशू है मतलब सेल भी बोल सकता है और टीशी भी इनके बीच सांस्पोर्टेशन किसका नियुट्रियंट का अच्छा यह किसके तुरू हो सकता है अब आए आप लोग समझते जा रहे हैं कि मैं कौण से लेवल बाते कर रहा है यहां पर क्या हो सकता है बहुत टाइप से हो सकता है लिंप से पर आप लिंप से एक होगा एक होगा आए इक्स्टरा सेल्लर बता रहा हूं बशाईुल कि जा रोह है कि इसे बुसरे चाहिए कि यह उसतों आपको रस्ते चाहिए कि ए सकते हैं शैखितरक से सामान को आपको रोर से जांते हैं वोटर से जा सकते ह moral s भी जा सकते हो तो इसी तरह से आप इस nutrient को water के through भी supply कर सकते हो blood के through भी कर सकते हैं जैसे कि humans ने यह मैं बताऊंगा इसका example भी अभी आप लोगे जैसे कि के अंदर या सेल के बाहर दूसरा क्या और रहा है टाइप ओफ फ्लुईड टाइप ओफ फ्लुईड कि कौन से टाइप के है यह था आप पुरा आप ग्लासिफाय करते हो लुए यह था प्रण्फुट आप एंतर शेलर रम एंट्रस्टेलर रमाहरे नच्पॉट पंटिवा देपिस टीप प्लूटिड इस अच्छल्टिड टाइप दूसरा क्या प्लूटिछ टीच्टू जी प्लुट्टूटी अब इनके स्पॉंज करते हैं कि बॉड़ी पे ओल्स होते हैं तो वाटर गशिंड करता है ऐसे पूर्स होते हैं तो आप लोग मेरी पास की वीडियो देखें ज्यान से जो 10 और 11 दोनों के लिए इंपॉर्डेंट है जहां पर अनिमल क्लासिफिकेशन हमने पढ़ा था इनकी बॉड़ी में पूस होते हैं कॉलर से जैसे आप लोग बहुत से सुरूंगे तो वहां पर उसकूलम करके भी था तो बॉड़ी एक जगह से आती है दूसरे एक से निकलती है तो उसके तुरू क्य है इनके अंदर क्या सिलेंट्री सा हाईटर आपने देखा होगा वहांसे पानी एंटर करते हैं इस्केर मैं अब पूरा वापस से बाहर निकलती है एक्डिट रहते हैं तो सिंग्रेंट और हमारे मिर्व इरिया में क्या होता है सपोंज नहीं वोना सा पौरी पिरा मोर laughing ब्लड का एग्जामपल है यूमन और इसका मैंने बता दे अब इसके अलाव में कुछ और भी है जैसे कि हमारे इनके अंदर क्या होता है फ्लाट्वर्म्स प्लाट्वर्म्स और इन्हें फ्लाटी हेल्मिंसेज दीख बोलते है इनके अंदर बोलते हैं पैरेंट कैमल ट्रांस तर्कुलेशन बताता हूं आपको यह सब क्या है मतलब क्या होता है यह समझें इनकी बॉड़ी है कि यह इनके ओर्गन्स हुए है यह इनका आउटर लेयर यह ओर्गन्स इनके बीच में टिशूज और सेल जो खाली क्याविटी होती है यह फिल्ड होती है और यह फ्लूइड के थू होता है ट्रांस बॉड़ीशन नूट्रियन्स का पूरी बॉड़ी में और इसे बूलते है पैर इनकायमल सर्कुलेशन तो आपको ज्ञानने होगे प्लाटवर्स नहीं कह सकता है अब राउंड वर्म्स क्या होता है जो इसके बार इसे हम बोलते ह है अइस हलमिंटेस और राउंड वर्म्स और इनका एक्रांपल है हमारे अस्केरिस लोवा लोवा तो थीक है इसमें क्या करते हैं इनकी जो बॉड़ी है वो श्रिंक और क्या करतें एक्सपांड करती है तो इससे क्या हते हैं contraction, relaxation, contraction, relaxation के तुरू जो material है वो पूरी body में transverse होता है बस इतना सा इनके अंदर पूरा चीज involved है तो मैंने आप लोग को हर एक के बारे में बता चुका हूँ अब जो हम next जाएंगे वो रहेगा human थोड़ा सा और blood star circulation देखेंगे जिसमें आएगा open वाला part आएगा और close वाला part आएगा और इसके बाद हमनों direct entering कर जाएंगे हमारे humans के जैसे की circulatory system कैसे काम करते हैं कौन-कौन से organs are responsible anatomy क्या है हमारे heart की और आप लोग proper knowledge अब भी 12 में ही अपने जान जाओगे और जो बच्चे 11-10 में भी देखना है तो इतना कुछ stuff है नहीं कि यह चीज़ें 12 वालों को भी नहीं यह 10 वालों को भी नहीं यह 11 वालों को भी नहीं तो इस और responsibility हमारी गलती है कि आपकी नहीं होगी गो लेकिन प्लीज जो भी यह वीडियो को देख रहें एंड देखिए आप लोगों में बाठे़ और खुद भी ट्राय करिए कि आप लोग के अंतर चो टालें यूटीव इस लाइक है पैसा एक चीज अलग होती है लेकिन तो आप लोग अपना टैलेंच शोपीज कर सकते हैं दू यू अच्छा गालते हो आप लोग बहुत सारा तैलेंट आप लोग जानते हैं नहींगे लेकिन बहुत सारा जो चो इवन बड़े बड़े क्रिकेटर्स को भी यूटूब के दुरू मतलब उनको दिखाया तेंगी वीडियो की जाते हैं कि अब यह जो इंजर एक पर्टिकुलर प्लेयर है तो उसे देखिए आप अच्छा करेंगे तो इसी आशा के साथ कि आप लोग भी कुछ अच्छा करोगे जो जाएगा अपना इंदा हीडन टैलेंट है क्योंकि रखना बहुत कराब है कि आप लोग जा कोई रहेगा कि मैं अच्छे से बता सकता है जानती हूं मैं तो अच्छी चीजे आप लोग भी या तो यूट्यूब पर डिरेक्ट्ली उसे दिखाईए और निंग लाइक कि आपका वो सेकेंड पार्ट आ जाता है कि आप उसे अगर रहां करो तो तो आपने टैलेंट की ख जरूर है अगर कोई प्लैट्फॉर्म नहीं मिल रहा है और अच्छा लेगा तो लाइक और कमेंट भी करोगे और हमें जो भी आपका सपोर्ट होगा वो दिखाना कोशिश जरूर करोगे तो इसी नोट के साथ बाइबाए दोस्तों मिलते हमारे नेक्स वीडियो में एक बह साथ डिल यहां पर आप लोग को नहीं हमारे नहीं इस तफ्टर सथ और यह दिक चार्ट्टर के बाद ऑफ ऐसे न्क्रतर बने रहेंगे हैं अधिक ग्रेट डिया झाल